आप सबी का सबागत आए देखते हैं आज की खास खबर शपत ग्रहन से पहले पी एम मोदी अरामी शाह के बीच बैठा मंत्रियों के नाम पर माथा पच्छी पीएम नरेंद मोदी लगाता दूसरी पार पधान मंत्री पत की शपत गुरुबार याने के आज शाम रास्टर पती भवन में लेंगे हाला कि इसमें पहले मोदी मंत्री मंदल को लेकर कयासोप का बाजार गर्म है इस बीच सूतरों के अनुसार बीजेपी अध्यक्ष अमिच शाह और पीएम मोदी के बीच आहम बैठक से मंत्री मंदल के नाम फाइनल हो सकते हैं पिछले 24 घंटे में पीएम मोदी और शाह के बीच कई दौर की बैठक हो जोगी है दिल्चस्प ये है कि शाह खुद भी मंत्री मंदल में शामिल होने की रेस में है अमिच शाह साल 2014 से बीजेपी की रास्च अध्रक्ष है और पिछले 5 सालों में उन्होंने सफलता पूवक पार्टी का संचालन किया है साथ ही पिछले 5 सालों में कई चुनाव में बीजेपी को जबर्दस्त सफलता मिली है अमिच शाह ने भी इस पार गांधी नगर से लोगसभा चुनाव लड़ा और बड़ी चीत हासिल की बहरहाल सुत्रों के अनुसार अमिच शाह को वित्य मंत्राले दिया जा सकता है अमिच शाह के अलावा राजना सिंग निदीम गडगरी प्यूश गोयल निर्मला सीता रहमंत सुरेश प्रभू स्मिधी इरानी, रविशंकर प्रसाथ, बीके सिंग, राम विलास पासवान जैसे नाम बे शामिल है जिनको मंत्री मंडल में शामिल की अचाना पक्का माना जा रहा है खास कर स्मिधी इरानी को भी यहां मंत्राले दिया जा सकता है स्मिधी ने अमेटी में कौने सद्यक शाहुल गांधी को हरा कर बड़ा उलट फेर किया है यहां देखना दिल्चस्प होगा और उन जेटली ने एक दिन पहले बुद्वार को स्वास्त कारूनों का हवाला देते हुए साफ कह दिया कि इस पार मंद्री मंदर में शामिल नहीं होंगे पेम मोदी ने भी जेटली की चिठी के बाद बुद्वार शाम उन से मुलाकात की इन सब की बीचकई सुत्र अमिट शाह को वित्य मंदरी का प्रबल विदर बता रहे हैं हालाकि इसे लेकर तस्वीर साफ नहीं है बीजेपी के सहियोगी दल की बात करें तो सिपसेना ने अर्विंद सावंत का नाम सामने रख दिया है सिपसेना की ओर से मुदी मंदरी मंदल में वह शामिल होंगे दूसरी ओल एलजेबी से राम बिलास पासवान का नाम भी तय है इन सब के बीच कहा जा रहा है कि नितीश कुमार ने क्याबिनेट में दो पोस्ट मांगी है अकाले दल से हरसी मरत कौद पादल या उनके पती सुपीर पादल को जगह दी जा सकती है तो अमेने स्नीज आप की ख़बर देखनी के लिए आजी प्ले स्टोर से मेने सिंधी आप डाउन मुट करिया और हमाई एचेंगों सब्सक्राइब के धहिएवाद